हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं double suction centrifugal pump के बारे में। जी हाँ, double suction centrifugal pump आपने जरूर देखा होगा। अब बात ये आती है कि double suction centrifugal pump को तो कहते हम हैं double suction, लेकिन अगर हम उसे देखें तो वहाँ पे सिर्फ एक ही सक्शन हमें दिखाई देता है और डिस्चार्ज भी एक ही दिखाई देता है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है कि आखिर double suction centrifugal pump इसे क्यों कहा जाता है। तो इसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, इसके इंटरनल पार्ट्स और डिज़ाइन के बारे में भी आपको दिखाने वाला हूँ। मैं प्रैक्टिकल वीडियो दिखाने वाला हूँ जिसमें आप इसके इम्पेलर को भी अच्छे से देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। वन थाउजेंड से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो ये है हमारा double suction centrifugal pump. अब आप देख सकते हैं ये जो साइड है इसका, ये सक्शन साइड है। अब यहाँ पर तो सिंगल ही ओपनिंग है, फिर ये डबल कैसे हुआ? तो उसके लिए आपको अंदर जाना होगा। तो मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ कैमरे से। तो ये इसका सक्शन साइड है। हम जैसे ही अंदर जाते हैं हमें यहाँ पर दो चैम्बर दिखाई देते हैं। देखिए ये दो चैम्बर दिखाई देते हैं, बीच में एक वॉल बनी हुई है। अब एक साइड से मैं आपको कैमरा ले जा करके पूरा दिखाता हूँ। देखिए इस साइड से अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर ये देखिए, ये इसका पहला सक्शन आई है यहाँ पर, है ना। ये इम्पेलर आपको दिख गया अंदर साइड में, ये इसका सक्शन आई है पहला। अब ठीक इसी तरह से अगर मैं बाहर आता हूँ और फिर पहले लेफ्ट साइड में गया था, अब राइट साइड में अगर मैं जाऊँगा तो जैसे ही मैं राइट साइड में जाऊँगा, राइट साइड में भी ठीक मुझे जैसे ही मैं आगे जाता जाऊँगा जाता जाऊँगा यहाँ पर सक्शन आई दिख रहा है, यानी कि यहाँ पर दो सक्शन आई हैं। और ये जो सेंटर वाला चैम्बर है उस चैम्बर में इम्पेलर होता है और इम्पेलर रोटेट करता है इसके ही अंदर में। ये इन्वॉल्यूट केसिंग है, ये जो पोर्शन है इसका, है ना। तो इस तरह से इसे इसलिए double suction centrifugal pump कहा जाता है क्योंकि इम्पेलर में दोनों साइड आई है और दो सक्शन आई हैं। दोनों ही साइड से इम्पेलर के यहाँ पर सक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से इसका डिस्चार्ज फ्लो रेट काफ़ी ज़्यादा होता है और यही सबसे बड़ा एडवांटेज होता है double suction centrifugal pump का। कि एक इम्पेलर और केसिंग के कंस्ट्रक्शंस को समझने के लिए मैं आपको प्रैक्टिकल एक वीडियो दिखाता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे रहता है आखिर इसका डिज़ाइन। ये तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ये enclosed type double suction impeller है, है ना। अब यहाँ पर आप राइट और लेफ्ट साइड का जो चैम्बर देख सकते हैं, ये दोनों ही साइड से यहाँ पे क्या होगा, ये सक्शन होगा यहाँ पर फ्लूइड का। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इसका सक्शन आई है इस साइड में भी, है ना। ब्लेड्स इस तरह से यहाँ पे हैं सक्शन आई के पास, और ठीक उसी तरह इसके अपोजिट साइड में भी है।
जबकि आप सेंटर में देख सकते हैं यहाँ पर सेंटर जो है इसका ये डिस्चार्ज है। ये देखिए ये सक्शन आई यहाँ पर राइट साइड में भी है और इसका सेंटर से जो है वो डिस्चार्ज है। तो इन दोनों साइड से ही इसमें सक्शन हो रहा है, सक्शन होगा, है ना, जबकि डिस्चार्ज जो होगा वो सेंटर से होगा। इस इमेज से आपको क्लियर हो गया होगा कि आखिर double suction impeller कैसे रहता है। आपने देख भी लिया प्रैक्टिकली इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।